Chapter नंबर वन हमारा है द ब्यूटीफुल व्हाइट हॉर्स। क्या है इस चैप्टर में, मोटा मोटा बता देता हूँ इसकी कहानी। अ, थोड़ा सा मैं पानी पी लूं अगर आप लोगों की इजाजत हो तो। <clears throat> जस्ट अ मिनट, हाँ स्टार्ट करते हैं फिर हमारा chapter the beautiful white horse. जो साथी अभी अभी जुड़े हैं प्लीज लाइव सेशन को लाइक करके अपना प्यार दिखाएं और इसको शेयर करें अपने सभी साथियों के साथ। ठीक है जी, हम तो तैयार हैं, इलेवेंथ वालों तैयार हैं? चलो जी शुरू करते हैं। क्या है इस चैप्टर के अंदर द ब्यूटीफुल व्हाइट हॉर्स। मोटा मोटा बताया तो जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है कि ब्यूटीफुल व्हाइट हॉर्स यानी एक सुंदर सफेद कलर का व्हाइट कलर का घोड़ा। अब सोचो ना, इमेजिन करो कितना प्यारा लगता होगा ना एक सुंदर सफेद कलर का घोड़ा। बिल्कुल जैसे आपको प्यारा लगता है वैसे ही मुझे भी एक सफेद कलर का व्हाइट घोड़ा बहुत प्यारा लगता है। यार ये इतनी चू चू की आवाज ना मुझे भी इरिटेट कर रही है। अब इनका गेट खोल दो यार कोई जाके। चलो ठीक है, तो भाई सुंदर सफेद कलर का घोड़ा, तो क्या कहानी है ये ना, दो बच्चों की कहानी है, दो अर्मेनियन, अर्मेनिया एक कंट्री है, एक कंट्री है अर्मेनिया, ठीक है, वहां के दो बच्चों की कहानी, दो बच्चों की स्टोरी है। दो गरीब बच्चे, एक कबीला था, एक ट्राइब था अर्मेनिया का, वहां के दो गरीब बच्चे होते हैं, दो गरीब दोस्त, दो गरीब दोस्त हो गए, ठीक है। अब वो दो बच्चे गरीब बच्चे हैं, दोस्ती उनके आपस में। अब उनके साथ प्रॉब्लम क्या है, वो बहुत गरीब हैं लेकिन वो ना बड़े ईमानदार बहुत हैं भाई, पैसा नहीं है लेकिन हमारा ईमान बड़ा पक्का है, ईमानदार हैं। तो पैसों के तो कह सकते हो कि भाई पैसों से गरीब हैं लेकिन दिल के बड़े अमीर हैं और ईमानदारी में सबसे ऊपर आते। तो मशहूर थी वो, उनकी ना ईमानदारी, उनके कबीले की, उनकी बाप दादाओं की, उनके परिवार की ईमानदारी, ऑनेस्टी बहुत मशहूर थी पूरे अर्मेनिया के अंदर। तो वो उस कबीले से आते थे दोनों लड़के, ठीक है। एक का नाम होता है अरम, आ, आ, क्या कहते हैं अरम, और एक का नाम होता है मुराद, ठीक है। इन दोनों बच्चों के ये नाम होते हैं। अब क्या होता है, अब बच्चे गरीब जरूर होते हैं लेकिन जो ख्वाब होते हैं, ख्वाब तो जेब नहीं देखते, ख्वाब तो आंखें देखती हैं ना, ख्वाब आंखें देखती हैं, वो जेब नहीं देखा करती हैं। तो इनको, इनका भी ड्रीम था, इनको भी अच्छा लगता था, इनका भी मन होता था कि हम भी घुड़सवारी करें। उस जमाने में घोड़े होते थे, घुड़सवारी का मन होता था। जैसे अब आप लोगों का मन करता है कि भाई मेरे पास थार गाड़ी हो, मर्सिडीज हो, लंबरगिनी हो, है ना, होता है कि मन नहीं होता, जेब थोड़ी देखते हो। ख्वाब देखने में क्या होता है, तो ख्वाब होता है भाई, हर किसी का एक ड्रीम होता है कि यार मैं मर्सिडीज चलाऊं, जगुआर चलाऊं, है ना, होता है कि नहीं होता है भाई, ऐसे ही सबका मन होता है। मेरा भी बड़ा मन होता है कि भाई मेरे पास एक छोटी सी गाड़ी होती चार पहियों की, मेरे को बड़ा मजा आता मैं उसे चलाता, ठीक है ना। तो ख्वाब देखते हैं हम लोग, सभी ख्वाब देखते हैं। तो ऐसे इनका भी एक ख्वाब था, ड्रीम था कि हमारे पास ना एक गाड़ी हो, क्या हो, हमारे पास एक गाड़ी हो, और जिसे हम, अ, गाड़ी कह रहा हूँ, हमारे पास एक वाइट, वाइट हॉर्स जो होता है, हम भी एक घुड़सवारी कर पाए, ठीक है। लेकिन घुड़सवारी घोड़ा ही नहीं था, घोड़ा बहुत महंगा आता था उस जमाने में, घोड़ा उस जमाने में बड़ा महंगा होता था, इनके पास इतने पैसे नहीं थे, गरीब परिवार से आते थे। तो कैसे एक पता क्या करता है इनमें ना, इनका एक दोस्त होता है, दोनों दोस्त में से एक दोस्त होता है मुराद, वो क्या करता है, एक घोड़ा ना चुरा कर ले आता है, किसी का, किसी का घोड़ा चुरा कर ले आता है और उस पर घुड़सवारी किया करता है। अब घोड़ा चोरी कर लिया इन्होंने और खानदान बड़ा ईमानदारों का है, तो क्या होता है ये इन्हें मतलब मन तो मन, बच्चे का तो मन ही है, वो चुरा तो लाया, और लेकिन डर भी लग रहा है, घोड़े को छुपा के भी रख रहे हैं। और फिर किस तरह से ये घोड़ा वापस करते हैं, ये पूरी कहानी है किसकी? The beautiful white horse. मैं आपके सामने इसको कैसे कंप्लीट कराने वाला हूं, कैसे रिवाइज कराने वाला हूं, ध्यान से सुनो। इस कहानी के जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं, इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं, इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं, वो मैंने आपके सामने एक्सप्लेन कर रखे हैं यहीं पर, बहुत छोटे छोटे और आसान शब्दों में, ताकि आप अगर इन्हें तीन चार बार रिवाइज करोगे ना तो आप क्वेश्चंस के आंसर इजीली लिख पाओगे। ठीक है, इस तरह से मैंने इसको डिजाइन किया है बड़ी मेहनत के साथ। तो मेरे प्यारे, ठीक है, चलो जी, अरम एंड मुराद, अरम एंड मुराद, मुराद से तो अब दोस्ती हो गई आपकी, समझ में आ गया कौन है अरम एंड मुराद। ठीक है, बार बार इन्हीं का नाम आएगा, अरम एंड मुराद, बड़ा क्यूट सा नेम है वैसे जो बात है, अरम एंड मुराद। कोई है क्या हमारे, हमारे साथ कोई साथी जुड़ा है जिसका नाम अरम हो या मुराद हो? अर्मेनियन नेम है भाई ये। और देखते हैं Aram and Murad are two poor boys of Armenia. Armenia होगा, अर्मेनियन, अर्मेनियन, अच्छा गोर्गलेनियन फैमिली, वो कहाँ के बच्चे, एक अर्मेनियन गोर्गलियन फैमिली है उसके, नोन फॉर देयर ऑनेस्टी, वो मैंने आपको बता दिया था, आप तो ये बात दोबारा कहने वाली है ही नहीं। तो सबसे पहली चीज तो ये याद रखनी इस, इस चैप्टर से में इंपॉर्टेंट कि भाई कौन सी फैमिली के वही हो, अर्मेनियन फैमिली के, एक गोर्गोलियन फैमिली है जिसके दो बच्चे हैं, दो गरीब बच्चे, गरीबी है, पॉवर्टी है, ठीक है, पुअर बच्चे, लेकिन उनका सपना क्या, उनके ख्वाब बड़े कि भाई हम घुड़सवारी करें, उनको इससे ज्यादा मजा किसी चीज में ना आता। ठीक है, नेक्स्ट क्या होता है, on early morning Murad came with a white horse. उनमें से जो एक बच्चा है मुराद, एक दोस्त है मुराद, वो एक व्हाइट हॉर्स के साथ अरम के पास आता है। अरम सो रहा होता है, वो उसकी खिड़की से झांक के देखता है, अरे ये, ये घोड़े के साथ कैसा, उसे लगता है वो सपना देख रहा है। मुराद, अच्छा मुराद के बारे में एक बात क्या, मुराद को ना घोड़ों को ट्रेन करना, घोड़ों को अच्छे से ट्रीट करना आता है, जो मुराद है उसको बड़ी नॉलेज है घोड़ों की, तो उनको ठीक से, जैसे कहते हैं ना कि जैसे हाँकना आता है उसको, उसको चलाना आता है घोड़े को, ठीक है। अरम, मुराद को, मुराद को आदत, जब भी वो मुराद चोरी भी करके ले आता है, फिर क्या होता है, मुराद इनवाइटेड अरम। अच्छा मैं साइड हो जाता हूँ, बहुत सारे बच्चे बोलते रहते हैं सर साइड नहीं होते, तो थोड़ा सा साइड होके बता दो। Murad invited Aram for a horse ride. अब वो लेके आता होता नहीं आप लोगों में भी होता होगा, चल रहा है बोल, चल रहा है खाने पीने चल रहा है, ऐसे करते हैं ना, बिल्कुल ऐसे वो लेके आया जैसे आपका कोई दोस्त कोई महँगी सी बाइक लिया, ढूम ढूम ढूम, हाँ केटीएम है, बैठेगा बैठेगा, ऐसे करके करते हैं ना, बिल्कुल ऐसे वो घोड़ा लेके आया, घोड़ा, अरे देख घोड़ा, आजा आजा, राइड करेगा, ऑब्वियसली वो उसको ऐसे ही पूछता है, इन्वाइट करता है किसके लिए, Murad invited Aram for a horse ride. फिर क्या होता है, Aram got to know that Murad had stolen horse from a farmer. Farmer लिख दे क्या, अच्छा फार्मर ही है, ठीक है। ले, लेकिन वो भी कहता है, पहले तो झिझकता है, लेकिन तू लेके कहां से आया, क्या है ये वो, लेकिन फिर एक्साइटमेंट में वो उसके साथ चला जाता है। लेकिन लेटर ऑन बाद में अरम को पता चलता है कि मुराद ने वो घोड़ा चोरी किया था, क्योंकि वो खरीद सकता ही नहीं था। अरम और मुराद दोनों ही गरीब बच्चे थे, गरीब इतनी कि घोड़ा तो उनकी हैसियत से बाहर है, ठीक है, कहां से लिया होगा मर्सिडीज, पैसा नहीं है ना भाई, पैसा नहीं है, पैसे का कमी है, ठीक है, तो वो इनके साथ होता था। फिर क्या होता है, अब वो दोनों घुड़सवारी पे निकल जाते हैं मजे से। Horse took Aram to vineyard and threw him off and ran away. अब कहते हैं जब दोनों घुड़सवारी कर होते हैं, अब मुराद को तो घोड़ा चलाना बहुत अच्छे से आ रहा होता है, अकेले चलाता है वो ऐसे। तो अरम कहता है मुराद, मुराद यार मैं भी अकेले चलाना चाहता हूँ। अब अरम को तो बिल्कुल आइडिया नहीं था घुड़सवारी का, हॉर्स राइडिंग का, लेकिन ही रिक्वेस्टेड अरम, ही रिक्वेस्टेड मुराद कि वो अकेले अलोन हॉर्स राइडिंग करना चाहता है। अब वो अरम भी, मुराद भी मान जाता है कि चल अरम अकेले चला ले, लेकिन जब वो अकेले बैठता है तो उससे वो संभलता नहीं और वो घुसा तेज तेज घुसा लेकर चला जाता है घोड़ा उसको, और वो गिर जाता है। और क्या करता है, घोड़ा उसको गिरा देता है और घोड़ा कहीं भाग जाता है। ऐसा सोचो ना, आप इमेजिन करो, इमेजिन करो आप घोड़ा चला रहे हो, अरे, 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 वो आप पीछे गिर गया और घोड़ा भग गया, भग गया घोड़ा। अब क्या होता है भाई, after thirty minutes Murad got horse and hid him in deserted vineyard. Murad को तो घोड़ों की बड़ी अकल होती है, क्योंकि मुराद ही था जो एक ग्रुप में होता है यार, दोस्तों में भी ना एक बड़ा तेज होता है, एक थोड़ा ठंडा होता है, थोड़ा सा I would say कि शांत मिजाज का एक सिंसियर सा बच्चा होता है, होता है हर ग्रुप में हर दोस्तों में। ऐसे ही क्या था हमारा अरम तो सीधा साधा लड़का था, लेकिन जब मुराद था, मुराद थोड़ा तेज था। मुराद ढूंढ लेता है, आधे घंटे बाद घोड़े को ढूंढ लेता है और फिर उसको कहीं ना ऐसी जगह छुपा के बांध देता है जहां उसे कोई घोड़े को देख ना पाए, क्योंकि चोरी करके लेके आया था ना। ही स्टॉल क्या था, क्या ही स्टोल, कहां से स्टोल किया था उसने, कहां से स्टील किया था, कहां से चोरी किया था? He stole the horse from a farmer, वो एक किसान से चोरी करके लेके आया था, ठीक है। तो एक विनयार्ड, विनयार्ड बोलते हैं ग्रेप्स होते हैं ना, अंगूर, अंगूर के जो बगीचे इस तरह से मान लो, उसको बोलते हैं विनयार्ड। तो वहां पे ले जाके जो बंजर सा पड़ा होता है, खाली सा होता है, कोई नहीं आता जाता, वहां छुपा देता है किसको, घोड़े को। आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, they did horse riding for two weeks. अब ऐसा ना दो हफ्ते चलता है, वो दोनों अरम और मुराद ना सुबह उठते हैं, घुड़सवारी करते हैं और घोड़े को दोबारा छुपा के बांध के आ जाते हैं। देन जॉन बैरो, अब ये एक नया नाम आता है हमारा कैरेक्टर। जॉन बैरो कौन है? एक इरिटेटेड और लाउड मैन है, एक होते ना क्या हो गया, क्यों आए मैं, ऐसे ऐसे करके कुछ होते हैं ना, कुछ लोग खामखा ही गुस्से हुए होते हैं, ये उन्हीं में से जॉन बायरो एक आदमी है जो बड़ा ना बिल्कुल खड़ूस टाइप का आदमी, एकदम खड़ूस टाइप का, ठीक है, मेरे जैसा बिल्कुल नहीं है, मतलब ऐसे मान लो मेरा ऑपोजिट है ये। ये कौन होता है? ये अंकल का फ्रेंड होता है। किसके अंकल? अरम के चाचा का दोस्त होता है। अरम के चाचा खुसरोव, कौन है? खुसरोव, खुसरोव, खुसरोव अरम के चाचा हैं और उनका दोस्त कौन है? जॉन बायरो। अब क्या होता है, Aram's house to talk uncle Khusro, वो उसके घर आता है अरम के और चाचा से मिलने, और भाई चाचा है तुम्हारे, ठीक है, चीखता चिल्लाता आता है, बड़ा इरिटेटेड हो रहा होता है, क्यों भाई सुनते हैं। Aram told Murad about John Byron, suggested to return horse after learning riding. अब खुसरो चाचा से मिलने आता है जॉन बायरो और बताता है कि यार मेरा घोड़ा खो गया यार, इतने हफ्तों से मैं ढूंढ रहा हूं, मुझे मेरा घोड़ा नहीं मिल रहा, पता नहीं कहां चला गया है। तो कहता है क्यों परेशान हो रहा है, खो गया तो खो गया, भूल जा। उसके चाचा ऐसे जवाब देते हैं। लेकिन वो जॉन बायरो यार उसका यार घोड़ा था यार, महंगा घोड़ा यार, उसको बड़ा अफसोस हो रहा होता है। फिर क्या होता है, अरम मुराद से कहता है भाई तुझे पता है आज मेरे घर पे कौन आया था, कौन आया था? वो आया था, वो जॉन बायरो आया था जिसका वो घोड़ा हमने हम लोग लोग यूज कर रहे हैं, हम चलाते हैं। तो वो कहता है हम उसको वापस कर देंगे, पहले मुझे घुड़सवारी सिखा दे तू बस। उसके बाद कहता है Murad opposed and said that they are not thieves and will return horse after six months. कहता है मुराद से जब बात होती है तो दोनों डिस्कस करते हैं कि भाई हम लोग चोर थोड़ी हैं, हम चोर नहीं, हमारा तो खानदानी ईमानदारी के लिए मशहूर है, तो हम एक काम करेंगे, छह महीने तक इसको चला चलू के, सीख साख के, बढ़िया से हॉर्स राइडिंग, उसके बाद we will return the horse. हम क्या कर देंगे, we will return the horse, ठीक है। इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, सारी इंपॉर्टेंट बातें, कुछ भी इधर उधर का नहीं है, ठीक है। सब कुछ अभी मैं घोल के पिला रहा हूं, इसलिए ध्यान से सुनते रहो, ठीक है। अच्छा जी, फिर क्या होता है, one day at the hidden spot they met Byro. He examined horse and thought it was a twin horse. एक दिन क्या हो जाता है, मजे की बात होती है, वो दोनों घोड़ा चला के जा रहे होते हैं और वहां पे वो बांध रहे होते हैं, जहां पे वो सुनसान जगह पे ले जाते हैं घोड़े को। अब वो घोड़े को बांध रहे होते हैं, वहीं पर खड़ा कर रहे होते हैं विनयार्ड में, उसी डिजर्ट विनयार्ड में, वहीं पर बायरो आ जाता है, वो देख लेता है, अरे जॉन बायरो, वो कहता है ये तो घोड़ा बिल्कुल मेरे जैसा है, उसको ऐसे टटोलता है, अरे बिल्कुल, अरे इसकी तो आंख भी मेरे जैसी, मेरे घोड़े जैसी, इसकी तो नाक भी मेरे घोड़े जैसी, टांगे भी मेरे घोड़े जैसी, कैसा बिल्कुल सेम है बिल्कुल। लेकिन उसको जरा भी शक नहीं होता कि ये घोड़ा उसका ही है। क्यों शक नहीं होता, ये सवाल पूछा जा सकता है आपसे, that question may be asked. तो आंसर क्या होगा, बिकॉज उनका जो खानदान था, जो अरम एंड मुराद की फैमिली थी, ट्राइब था, वो मशहूर था अपनी ऑनेस्टी के लिए, दैट्स वाई उसे कोई शक नहीं होता, वो डाउट नहीं करता अरम एंड मुराद पे। Is it clear और नॉट? ओके, फिर क्या होता है, वो सोचता है कि ये ना उसका कोई जुड़वा है, उसी जैसा दिखने वाला घोड़ा इनके पास है। Same afternoon they return the horse quietly to Byro's vineyard. अब वो क्या करते हैं, उसी आफ्टरनून, उसी दोपहर को, सुबह में वो मिले थे, दोपहर में जाके ना चुपचाप से वो घोड़े वहीं पर, उनका घोड़ा जो जॉन बायरो का था वो वहीं पर बांध देते हैं और वापस आ जाते हैं। जॉन बायरो's गॉट हैप्पी, वो जॉन बायरो देखा अरे मेरा घोड़ा वापस आ गया। वो कूदता फांदता अपनी मम्मी के पास जाता, कहता mummy I got my horse back, मुझे मेरा घोड़ा मिल गया, बताओ वापस आ गया। और वो जाके खुसरोव से, फिर वो अंकल जो होते हैं अरम के, उसके पास, उनके पास जाके कहता है अरे बताए मेरा घोड़ा मिल गया। तो वो कहता है अब क्यों चिल्ला रहा है, आप चुप हो जाना, मिल गया ना घोड़ा, क्यों चैचे कर रहा है। और इस तरह से कहानी खत्म हो जाती है। तो इसमें इंसानी फितरत के बहुत सारे एस्पेक्ट कवर किए गए हैं, आपकी परवरिश, आपके जो, अ, खानदान की इज्जत होती है उसके बारे में काफ़ी चीज़ें हुई हैं। सो दोस्तों इसके ऊपर क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकते हैं अभी हम वो डिस्कस कर सकते हैं, आपसे वो डिस्कस करेंगे। अभी बताओ क्या ये स्टोरी का थोड़ा बहुत आइडिया हुआ, इंपॉर्टेंट है। एक काम करता हूं मैं इसको थोड़ा सा बैक करता हूं, एक बार आप लोग पढ़ लो, मेरे सामने ही ना पढ़ लो, ये पढ़ लो, मैं थोड़ी देर साइड हो जाता हूं, आप पढ़ते रहो, इसके बाद हम इसके क्वेश्चंस देखेंगे। एक बार और कहना चाहूंगा, जो लोग हमसे साथ ही अभी जुड़े इस लाइव सेशन को अभी आते ही पहले तो लाइक करो, अपना प्यार दिखाओ, लाइक के बटन को टैप करने में एक सेकंड नहीं लगता, लाइक करो। और उसके बाद फिर द ब्यूटीफुल व्हाइट हॉर्स हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, उसको हम फाइनल करते हैं। आपने पढ़ लिया होगा, नेक्स्ट पे शिफ्ट करते हैं, हम पढ़ रहे हैं, हम कुछ छोड़ थोड़ी रहे हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने एक बार इसको रिवाइज कर लिया होगा। तो आइए शुरू करते हैं इसके क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, और मुझे उम्मीद है आप इसके आंसर बहुत आसानी से कर सकते हो। जैसे पहला क्वेश्चन है, describe the narrator's first encounter with the white horse. अब नरेटर कौन है इसमें? अरम नरेटर है, अरम नरेटर है, यही तो कहानी है, ठीक है। एक बार थोड़ा सम अप करें इसकी कहानी को, करें सम अप करके देखें क्या था इसकी कहानी में। अरम एंड मुराद दो अर्मेनियन बॉयज हैं, पुअर हैं, आपस में दो दोस्त हैं ये, ठीक है, गरीब हैं, व्हाइट हॉर्स, कोई भी हॉर्स, हॉर्स राइडिंग का इनको शौक है दोनों का। मुराद एक घोड़ा चुरा के लिए आता है, अरम को दिखाता है, अरम खुश हो जाता है। दोनों छुप छुप के उसको घोड़े को छुपा के ऐसे चुपके चुपके से सुबह सुबह जाके हॉर्स राइडिंग करते हैं। बाद में इन्हें पता चलता है कि वो घोड़ा किसका है, किसका घोड़ा निकलता है, वो अरम के चाचा के दोस्त का, जैसे आपके चाचा के दोस्त का, ठीक है। इस तरह से उन्हें पता चल जाता है। बाद में ये कुछ महीने और यूज करते हैं घोड़े को, और फिर क्या करते हैं, वापस जाके जो चाचा का दोस्त होता है उसी के पास छोड़ के आ जाते हैं घोड़े को, और कहानी खत्म हो जाती है। इतनी सी कहानी है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। Describe the narrator's first encounter with the white horse. हमने देखा था कि पहला एनकाउंटर कैसे हुआ था, मैंने आपको बताया था कि वो सो रहा था, कौन, अरम सो रहा था, और वो कौन आता है फिर, मुराद आता है। किसके साथ, मुराद केम विद, किसके साथ आता है, किसके साथ आता है, with a beautiful white horse, एक व्हाइट हॉर्स के साथ मुराद आता है। और वो क्या देखता है, अरम क्या देखता है, अरम खिड़की से देखता है कि भाई ये व्हाइट हॉर्स कैसा है, और उसको क्या लगता है कि may be he is dreaming, उसे क्या लगता है कि मे बी वो क्या देख रहा है, वो ख्वाब देख रहा है, और उसको इस तरह से फर्स्ट इनकाउंटर होता है उसका, ठीक है। नेक्स्ट क्या था question, write a short note about the character Khusro. Khusro के कैरेक्टर के बारे में, तो खुसरो कौन है, अरम के चाचा हैं, और उनका इसमें कोई खास बड़ा रोल है नहीं, वो एक क्या है, साइड कैरेक्टर है। और खुसरो भी बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा, उनकी बड़ी बड़ी मूछें हैं, ये आप लिखोगे कि मतलब उनकी एक बिग मुस्टैश है, और बहुत रूड रहते, तेज़ तेज़ आवाज़ में बात करते हैं, क्योंकि हमने देखा वो हर बात पे डांट देते हैं, अपने दोस्त को भी कहते थे जॉन को, अरे क्यों परेशान हो रहा है। तो ये इनके बारे में कि शॉर्ट टेम्पर्ड है, बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाते हैं बहुत जल्दी, ये एक इस तरह के इंसान है। नेक्स्ट है, how did Aram know that the horse belonged to John Byro. Aram को कैसे पता चलता है कि ये जॉन बायरो का, क्योंकि अरे यार इसका आंसर तो अभी हमने देखा था ना, अभी हमने देखा था ना कि, कि जॉन बायरो अंकल्स के फ्रेंड कहाँ आते हैं, अरम के घर आते हैं, क्या करने, बातचीत करने आते हैं, और जहां पे वो अंकल खुसरो को बताते हैं कि उनका एक व्हाइट हॉर्स चोरी हो गया है, खो गया है, लॉस्ट हो गया, ठीक है। इस तरह से अरम को पता चल जाता है कि हमारे पास भी व्हाइट हॉर्स है, और यहां से उसको अंदाजा होता है कि ये घोड़ा और किसी का नहीं, वो जॉन बायरो का है। नेक्स्ट है, what happened after Aram rode the horse, horse alone. ये इसका भी आंसर हमने देखा था ना, देखो इसमें ही तो था। जब अरम अकेले घोड़े चलाता है तो क्या होता है उसके साथ कि घोड़ा क्या करता है, उसको कहां ले जाता है, <clears throat> आगे पीछे था क्या, ये रहा, horse took Aram to vineyard, देखो पूरा आंसर आपके सामने लिखा है, and threw him off and ran away. क्या घोड़ा क्या करता है, गिरा देता है। देखो आगे पीछे की एक दो लाइन तो आप ऐड कर ही दोगे ना, अभी मैं बात कर रहा हूं, बिल्कुल कल परसों आपको एग्जाम है, अब यहाँ पे मैं आपको डिटेल में समझाने बैठूं, आपके दस घंटे खराब करूं, वो चीज नहीं करना चाह रहा मैं। मैं चाह रहा हूं पहले एक मोटा मोटा आइडिया ले लो, सिंपल सिंपल सी बात है जो जिस्ट है वो पकड़ लो, एक दो लाइन तो आप भी बना के लिख ही सकते हो ना, बना के लिख सकते हो, तो टेंशन किस बात की है फिर। मेन तो ये है इसका आंसर कि हॉर्स क्या कहता है, took Aram to vineyard and threw him off and ran ran away, ये इसका मेनली आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है what happened after Aram, ये तो हो गया। What do we know about John Byro, John Byro के बारे में क्या जानते हैं, जॉन बायरो के बारे में जानते हैं कि भाई जॉन बायरो भी क्या है, बहुत ज्यादा रूड है, वो भी खुसरो का फ्रेंड ही तो है। कैसा है, बहुत इरिटेटेड एंड लाउड मैन है, और उसका घोड़ा चोरी हो गया था, वो परेशान फिर रहा था, ये वाली बात थी। तो उसके बारे में हम इतना ही तो जानते हैं, हम जानते भी नहीं।
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि इसमें आपको कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं आ रही होगी। एक है कि how does the author describe the character of Murad. Murad के कैरेक्टर के बारे में बता दो कि मुराद थोड़ा हम, uh, मुराद क्या कहते हैं, घोड़ा चोरी करके लाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा उसको उस पर कमांड हासिल होती है घोड़ों को मेंटेन करने के लिए, और वो मेन कैरेक्टर है। और क्या है इसके अंदर और तो कुछ खास, हम्म, जितना तो आपने पढ़ी रखा है। और कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? एक अच्छा इसमें ये चीज़ जरूर याद रखना कि जो मुराद है उसने ये बात बोली थी कि भाई हमारा परिवार ऑनेस्टी के लिए जाना जाता है, तो जब अगर उसके कैरेक्टर के बारे में बात करें तो he was not a thief, he was not a thief. Basically वो क्या था, वो भी अपने परिवार के की तरह एक ऑनेस्ट बच्चा था, लेकिन उसको हॉर्स राइडिंग का शौक था, तो इस वजह से वो घोड़े को चोरी कर लेता है। लेटर ऑन ही रियलाइज कि हाँ भाई मैंने गलत काम किया है और हम चोर नहीं, वी आर नॉट थीव्स। एक क्वेश्चन है, did the boys return the horse because they were conscience stricken और अफ्रेड? वो अफ्रेड तो नहीं थे, हम ये नहीं कहेंगे कि वो डरे हुए थे, डर से ज़्यादा वो कॉन्शियस स्ट्रिकन थे कि मतलब उन्हें ऐसा लग रहा था कि हम एक गलत काम कर रहे हैं, हमारे परिवार की बहुत इज्जत है। तो ये पूरी स्टोरीज के अंदर ऑलमोस्ट आप एक्सप्लेन कर दोगे और इस तरह से एक लॉन्ग आंसर आप इसका लिख के आ सकते हो, ठीक है। अच्छा, कहीं पे कुछ सवाल इससे क्वेश्चन से आता है, अगर इस, इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आता है दोस्तों, ध्यान से सुनो, ट्रिक, ट्रिक सुनो, आपको किस इस चैप्टर से कोई भी क्वेश्चन आया, कुछ भी नहीं आता ना उसका आंसर, पूरी स्टोरी जितनी भी आपको समझ में आई है ना लिख के आ जाना, छोड़ के मत आना खाली। ये ट्रिक बता रहा हूं, टिप बता रहा हूं, छोड़ के मत आना, लिख के आओगे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। जहां कुछ समझ नहीं आ रहा पूरी स्टोरी लिख के आ जाना बस, ठीक है। कर लोगे इतना? आगे बढ़े, कैन वी गो अहेड? अच्छा दोस्तों, आप लोग, आप लोगों ने लाइक कर दिया, थैंक यू सो मच, बहुत ज्यादा लाइक कर रहे हो। जिसने अभी तक नहीं किया जल्दी से, can I get 2000 plus likes right now? जिसने भी ये लाइव सेशन अभी तक शेयर नहीं किया please share it right now, okay.